हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ तीन तरह की मूंगफली की चटनियाँ। इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत ही जल्दी बन जाता है और खाने में भी बहुत अच्छा लगता है। आप इसे उत्तपम, Dosa, Idli किसी के साथ भी खा सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ये बिल्कुल फ्री है। और साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लें ताकि आपको मेरे वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशंस तुरंत मिल जाए। तो आइए इन्हें बनाना शुरू करते हैं। मैंने लिया है एक कटोरी मूंगफली, इसे अच्छी तरह से लो फ्लेम पे हम भून लेंगे। ये अच्छी तरह से भुन चुकी है, इसे अब हम प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब मैं इसे हाथों से रब करते हुए कुछ इस तरह से छिलकों को रिमूव कर लूँगी। पहली तरह की चटनी बनाने के लिए लिया है मैंने वन थर्ड कटोरी रोस्टेड पीनट, थोड़े से फ्रेश कोकोनट, 12 से 15 काजू के पीसेस, एक चम्मच दही। दही ऐड करने से हमारी चटनी बिल्कुल भी काली नहीं पड़ती है। एक इंच अदरक का टुकड़ा, चार हरी मिर्च, थोड़ी सी इमली अगर आपके पास अवेलेबल है तो फ्रेंड्स इसे ज़रूर डालें, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और स्वाद अनुसार नमक। इन सबको जार में डालकर चार से पाँच चम्मच पानी के साथ अच्छी तरह से हम ग्राइंड कर लेंगे। तो हमारी चटनी बनकर अब तैयार है। दूसरे टाइप की चटनी बनाने के लिए मैंने लिया है एक तिहाई कटोरी भुनी हुई मूंगफली, थोड़े से फ्रेश कोकोनट, एक कटोरी धनिया के पत्ते जिसे मैंने अच्छी तरह से धो के ले लिया है, एक इंच अदरक का टुकड़ा, चार हरी मिर्च, थोड़ी सी इमली अगर आपके पास अवेलेबल है तो फ्रेंड्स इसे ज़रूर डालें, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और स्वाद अनुसार नमक, एक चम्मच दही। दही ऐड करने से हमारी चटनी बिल्कुल भी काली नहीं पड़ती है। इन सबको जार में डालकर थोड़ा सा पानी ऐड करते हुए हम अच्छी तरह से ग्राइंड कर लेंगे। हमारी दूसरी टाइप की भी चटनी अब तैयार है।
अब मैं बनाऊंगी तीसरी टाइप की चटनी। इसके लिए लिया है मैंने एक तिहाई कटोरी भुनी हुई मूंगफली, थोड़े से फ्रेश कोकोनट, एक इंच अदरक का टुकड़ा, पाँच से छः सूखी लाल मिर्च। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आधा चम्मच चीनी, स्वाद अनुसार नमक, थोड़ी सी इमली। फ्रेंड्स, अगर आपके पास इमली अवेलेबल है तो इसे ज़रूर डालें, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। एक चम्मच दही। दही डालने से हमारी चटनी बिल्कुल भी काली नहीं पड़ती है। इन सबको जार में डालकर हम अच्छी तरह से थोड़ा सा पानी ऐड करते हुए ग्राइंड कर लेंगे। हमारी चटनी बनकर अब तैयार है। तड़के के लिए लिया है मैंने दो चम्मच तेल, आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच सरसों, पाँच से छः सूखी लाल मिर्च और थोड़ा सा कड़ी पत्ता। अब मैं इस तड़के को हमारी तीनों तरह की चटनियों के ऊपर ऐड कर दूंगी। हमारी तीनों प्रकार की चटनियाँ बनकर अब तैयार हैं। हमारी सारी चटनियाँ बहुत ही स्वादिष्ट बनी हैं। फ्रेंड्स, आप भी मेरे इस बताए हुए रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और अपने एक्सपीरियंस को कमेंट सेक्शन में शेयर करें। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दें। मेरे वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ज़रूर से शेयर करें। फिर मुलाकात होगी आपसे अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए take care and thank you so much for watching. Stay connected, enjoy.